हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? स्वागत है एक बार पुनः सभी का हमारे अपने YouTube channel Shiv coaching classes पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो हम लेकर आए हैं आपके लिए चैप्टर वन के यहाँ पे दो से तीन नंबर में आने वाले जो क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहाँ पे हम पांच इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे जो दो या तीन नंबर के पेपर में अक्सर पूछे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दो, आइए दोस्तों सीधे वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहला जो क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, वो है द्विखंडन एवं बहुखंडन के बीच अंतर, ठीक है। क्या लिखना है दोस्तों? द्विखंडन एवं बहुविखंडन के बीच, ठीक है, अंतर लिखना है, ठीक है। तो देखिए, द्वि द्विखंडन यानी बाइनरी फिजन जो हमारा होता है, और इसके अलावा हमारा बहुविखंडन यानी मल्टीपल फिजन, ठीक है। तो आइए यहाँ पे देखते हैं हम, जो एक साइड तो हमारा क्या है, द्विखंडन है, और एक साइड हमारा क्या है, बहुखंडन या मल्टीपल फिजन। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले जो द्विखंडन, जैसा कि नाम से ही व्यक्त हो रहा है कि द्विखंडन यानी कोई भी जो जनक जीव है या पेरेंट सेल्स जो है वो डिवाइड होकर के टू, दो संततियों में, ठीक है, विभाजित हो जाती है, ठीक है। जो भी पेरेंट सेल होती है वो डिवाइड होकर करके दो संतति कोशिकाओं में बदल जाती है, ठीक है। अर्थात यहाँ पे हम कह सकते हैं कि एक जनक जीव से दो संततियों का जन्म हो जाता है, ठीक है। अर्थात एक जनक जीव से दो जीव बन जाते हैं, ठीक है। और देखिए इसके विपरीत जो हमारा बहुविखंडन है या बहुखंडन जो है या मल्टीपल फिजन हमारा, इसके द्वारा दो से अधिक संततियों का जन्म होता है, ठीक है। यानी यहाँ पे दो से भी अधिक संततियों का यदि जन्म होता है, ठीक है, यहाँ पे यदि हम समझ सकते हैं कि यदि पेरेंट सेल कोई है और यदि वो विभाजित होकर के दो से अधिक कोशिकाओं का निर्माण करते हैं, या हम कह सकते हैं कि दो से अधिक कोई भी पेरेंट सेल जो है विभाजित होकर दो से अधिक पुत्री कोशिकाओं का निर्माण करती है, तो इस प्रकार के हम विखंडन को ही क्या कहते हैं, बहुविखंडन कहते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है, यह हमेशा अनुकूल परिस्थितियों में होता है, ठीक है। देखिए जो हमारा द्विखंडन होता है या बाइनरी फिजन, यह हमेशा फेवरेबल कंडीशन में होता है, ठीक है, यानी अनुकूल परिस्थितियों में, जब तक इसके लिए परिस्थितियां अनुकूल है तब तक ये द्विखंडन होता है, इसके बाद ये बंद हो जाता है, और यदि अनुकूल परिस्थितियां इनको नहीं मिलती है तो विखंडन होना बंद हो जाता है, ठीक है। इसके बाद देखिए जो हमारा बहुविखंडन है, यह अनुकूल परिस्थितियों में भी होता है और प्रतिकूल परिस्थितियों में भी होता है, ठीक है। यदि अनुकूल परिस्थितियों की बात करें हम तो इसका एग्जाम्पल देख सकते हो जैसे प्लाज्मोडियम में, ठीक है। तो प्लाज्मोडियम में यह फेवरेबल कंडीशन में होता है, और इसके अलावा जो अमीबा होता है, अमीबा में बहुविखंडन भी होता है, लेकिन यह केवल और केवल इनफेवरेबल कंडीशन में होता है, ठीक है। यानी यह हमेशा अमीबा में प्रतिकूल परिस्थितियों में बहुविखंडन होता है। तो इस प्रकार से यहाँ पे आप ये समझ सकते हो कि अमीबा में जो खंडन है और बहुविखंडन है वो दोनों होता है, ठीक है। तो द्विखंडन भी होता है और बहुविखंडन भी, लेकिन ये डिफरेंस है केवल कि जो अमीबा में द्विखंडन होता है वह जो है हमेशा कैसा होता है, फेवरेबल या अनुकूल परिस्थितियों में होता है, और जो अमीबा में होता है बहुविखंडन वो हमेशा इनफेवरेबल कंडीशन में यानी प्रतिकूल परिस्थितियों में होता है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा, कि केंद्रक के विभाजन के बाद कोशिका द्रव्य का विभाजन होता है, ठीक है। ये भी काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। देखिए केंद्रक का विभाजन होगा सबसे पहले, यदि कोशिका डिवाइड, डिवाइड होगी तो उसमें सबसे पहले केंद्रक का विभाजन होगा, ठीक है, यानी न्यूक्लियस डिवीजन होगा, और उसके बाद क्या होता है, साइटोप्लाज्म का डिवीजन होता है। तो हमने आपको यहाँ पे जब चैप्टर वन पढ़ा तो उसमें आपको बताया था कि जो केंद्रक का विभाजन होता है उसको हम ओ, क्या कहते हैं दोस्तों, उसको हम ओ, केंद्रक के विभाजन को हम न्यूक्लियोकाइनेसिस या कैरियोकाइनेसिस कहते हैं, तथा साथ ही साथ जो कोशिका द्रव्य है तो कोशिका द्रव्य के विभाजन को हम साइटोकाइनेसिस कहते हैं, ठीक है। और इसके विपरीत देखिए, इसमें यदि बहुविखंडन में या बहुखंडन में बात करें हम, तो प्रत्येक केंद्रक जो है वो विभाजित होने के बाद कोशिका द्रव्य की विभाजित, विभाजन की क्रिया नहीं होती है, ठीक है। यानी यहाँ पे कोई फिक्स नहीं है कि केंद्रक का विभाजन होगा उसके बाद कोशिका द्रव्य का विभाजन होगा, ठीक है। अब देखिए अगला पॉइंट क्या है दोस्तों, यहाँ पे एग्जाम्पल है जो हमारे पास द्विखंडन का एग्जाम्पल है वो है अमीबा और पैरामीशियम। यानी हम एक तरह से कह सकते हैं कि यह बेसिकली एक कोशिकी जीवों में होता है, ठीक है, जैसे अमीबा और पैरामीशियम में, ठीक है। इसके बाद देखिए जो हमारा बहुखंडन का एग्जाम्पल है वो क्या है, अमीबा, ठीक है। और अमीबा भी कैसा, पुटी युक्त अमीबा, और पुटी युक्त यानी सिस्ट युक्त अमीबा तभी बनता है जब यह इम्फेवरेबल कंडीशन में होता है, यानी प्रतिकूल परिस्थितियों में होता है, ठीक है। तो यही दोनों में डिफरेंस है। और इसका एक और एग्जाम्पल क्या है, प्लाज्मोडियम। तो प्लाज्मोडियम में भी बहुखंडन देखने को मिलता है, लेकिन यह जो प्लाज्मोडियम में जो बहुखंडन है यह फेवरेबल कंडीशन में देखने को मिलता है। जो प्लाज्मोडियम में बहुविखंडन है वो अनुकूल परिस्थितियों में होता है, ठीक है, जबकि अमीबा में जो है वो प्रतिकूल परिस्थितियों में होता है। देखिए दूसरा क्वेश्चन दोस्तों आज का हमारा, जो एक कोशिकीय जीव होते हैं उनको अमर कहलाते हैं, ठीक है, ठीक है, क्या जो एक कोशिकीय जीव है वो अमर कहलाते हैं क्या? तो आइए इसका आंसर देखते हैं। तो देखिए जितने भी एक कोशिकीय या यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जो होते हैं, ठीक है, जितने भी एक कोशिकीय जीव होते हैं, जैसे आप ले लीजिए यहाँ पे अमीबा हो गया, पैरामीशियम, सीला, युगलिना, कुछ भी यहाँ पे जैसे बैक्टीरिया हो गया, अमीबा हो गया आदि जो होते हैं ये क्या कहलाते हैं, अमर कहलाते हैं। क्यों कहलाते हैं? क्योंकि इन सभी में क्या होता है, अलैंगिक जनन। और बेसिकली दोस्तों यहाँ पे देखिए हम कह सकते हैं जो एक कोशिकीय जीव होते हैं इनकी प्राकृतिक मृत्यु नहीं होती है, ठीक है। ये जो है एक प्रकार से अनंत जीवन व्यतीत करते हैं, ठीक है। जितने भी एक कोशिकीय या यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं ये प्राकृतिक रूप से इनकी मृत्यु नहीं होती है और ये एक अनंत प्रकार से जीवन व्यतीत करते हैं, ठीक है। और इनमें जो पितृ कोशिका होती है, यानी इनमें जो पेरेंट सेल होती है या मातृ सेल जो होती है वो हमेशा क्या होती है, वो कभी मरती नहीं है या मृत नहीं होती है, ठीक है, बल्कि वो विभाजित होकर के दो या दो से अधिक संतति कोशिकाएं बनाती है, ठीक है। यहाँ पे कोई भी यदि कोशिका होती है, यदि कोई भी मातृ कोशिका है तो वो मृत नहीं होती है, ठीक है, वो मरती नहीं है या खत्म नहीं होती है, अपितु वह विभाजित होकर के क्या करती है कि दो या दो से अधिक संतति बनाती है, ठीक है। और यह प्रक्रिया तब तक होती रहती है जब तक कि उनके उत्तरजीविता के लिए अनुकूल परिस्थितियां मौजूद रहती है, ठीक है। और जैसे यदि इनको अनुकूल परिस्थितियां नहीं मिलती है तब ये अपनी उत्तरजीविता वहाँ पे प्रदर्शित नहीं कर पाते हैं, ठीक है, और वो खत्म होने लगते हैं। तो इस प्रकार से जब तक अनुकूल परिस्थितियाँ मिलती रहती है, ठीक है, तब तक एक तरह से हम कह सकते हैं जो भी एक कोश की जीव होते हैं, ठीक है, इनकी प्राकृतिक मृत्यु नहीं होती है और ये क्या कहलाते हैं, बेसिकली अमर कहलाते हैं। अब तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों हमारा यहाँ पे, जो जू स्पोर है, जू स्पोर तथा युग्मक युग्मनज में अंतर लिखना है, ठीक है, ठीक है, किसमें किस के मध्य अंतर लिखना है, जू स्पोर तथा युग्मनज के मध्य अंतर लिखना है, ठीक है। तो आइए यहाँ पे हम देखते हैं, एक साइड हमारा है जू स्पोर तथा दूसरी साइड हमारा क्या है, युग्मनज या जाइगोट, ठीक है। देखिए जू स्पोर बेसिकली जब हमने आपको अलैंगिक जनन पढ़ाया था चैप्टर वन में, तो हमने आपको पढ़ाया था क्या कि जू स्पोर के द्वारा क्या होता है, अलैंगिक जनन होता है, यानी जू स्पोर, जू स्पोरेंजियम से क्या निकलते हैं, जू स्पोर या इसको हम चल बीजाणु कहते हैं। तो जो चल बीजाणु होते हैं या जू स्पोर होते हैं, वो जू स्पोरेंजियम यानी चल बीजाणु धानी से निकल करके बाहर आ जाते हैं और कई सारे चल बीजाणु अलग से चल बीजाणुओं का निर्माण कर देते हैं। तो समझिए यहाँ पे जो जू स्पोर है बेसिकली यह अलैंगिक जनन से संबंधित एक संरचना है, ठीक है। तो जू स्पोर हम कह सकते हैं यह किससे रिलेटेड होती है, अलैंगिक जनन या असेक्सुअल रिप्रोडक्शन से रिलेटेड होती है। और जो युग्मनज होता है या जाइगोट होता है तो यह लैंगिक जनन में पाया जाता है, ठीक है। जब तक यहाँ पे लैंगिक जनन नहीं होगा, ठीक है, तब तक जाइगोट बनने की कोई भी संभावना नहीं होती है, ठीक है, क्योंकि जब तक आपस में युग्मन, युग्मक नहीं मिलते हैं या गैमेट नहीं मिलते हैं, किसी भी प्रकार से यहाँ पे ओ युग्मनज का फॉर्मेशन नहीं होगा। देखिए इसके बाद अगला क्या है दोस्तों, ये प्राय अगुणित नहीं हो, अगुणित होते हैं, ठीक है। देखिए जो यहाँ पे जू स्पोर होते हैं ये प्राय क्या होते हैं, अगुणित या हेप्लॉइड होते हैं, अर्थात एक कोशिकीय होते हैं। देखिए ये यहाँ पे अगुणित होते हैं मतलब सिंगल होते हैं, ठीक है, यानी यहाँ पे पेयर के रूप में नहीं पाए जाते हैं, ठीक है, या जोड़े में नहीं होते हैं, ये हमेशा हेप्लॉइड होते हैं, ठीक है। इसके विपरीत देखिए यहाँ पे यदि जो युग्मनज की हम बात करें या जाइगोट की बात करें तो ये हमेशा द्विगुणित या डिप्लॉइड होते हैं, ठीक है, क्योंकि देखिए यहाँ पे दो युग्मक आपस में जब मिलते हैं या दो हेप्लॉइड और गैमीट आपस में मिलकर के एक डिप्लॉइड जाइगोट का निर्माण करते हैं, ठीक है। तो जो जाइगोट हमारा होता है या युग्मनज हमारा होता है ये कैसा होता है, द्विगुणित होता है या डिप्लॉइड होता है। इसके बाद देखिए जो जू स्पोर होते हैं तो जू स्पोर में एक ही जनक के लक्षण होते हैं, ठीक है। अब चूँकि यहाँ पे एक ही पेरेंट सेल डिवाइड होकर के कई सारे स्पोर्स बनाती है, ठीक है, तो यहाँ पे एक ही जीव के लक्षण कैरेक्टर मौजूद होते हैं, ठीक है। इसके विपरीत देखिए यदि हम युग्मज या जाइगोट की बात करें तो इसमें दो जनकों के लक्षण पाए जाते हैं, ठीक है। अब चूँकि मादा एवं नर दोनों युग्मक आपस में मिलते हैं, ठीक है, तो जो बनने वाली संरचना है, जाइगोट है या युग्मनज है, इसमें कुछ लक्षण जी किसके जाएँगे, कुछ लक्षण जो है तो माता के भी जाएँगे और कुछ लक्षण पिता के भी। तो इस प्रकार से इसमें दोनों जनकों के लक्षण क्या होते हैं, आपस में मौजूद होते हैं।
अगला पॉइंट है दोस्तों, ये चल होते हैं, ठीक है। जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया कि ये कैसे होते हैं, मोटलाइज्ड होते हैं या चल होते हैं, ठीक है। अर्थात ये इनमें क्या होता है, कई सारे कसाबिका या सीलिया मौजूद होते हैं जिनके माध्यम से ये गति करते हैं, ठीक है। और जो कसाबिका या सीलिया इनमें प्रेजेंट होते हैं, ये इनको तैरने में भी सक्षम बनाते हैं, अर्थात तैरने में भी इनकी सहायता करते हैं। इसके विपरीत देखिए ये प्राय अचल होते हैं, ठीक है, इमोटिलाइज्ड होते हैं, जो युग्मनज होते हैं या जाइगोट होते हैं, ये एक स्थान से दूसरे स्थान तक नहीं चल सकते हैं, ठीक है, ये वहीं पे स्थिर रहते हैं, ठीक है, अर्थात जाइगोट जो है अचल होता है। तो इस प्रकार से दोस्तों अब अब देखिए अगला क्वेश्चन है हमारा, वो है बाह्य एवं आंतरिक निषेचन के मध्य अंतर, ठीक है। चौथा क्वेश्चन क्या है दोस्तों आज का हमारा, बाह्य एवं आंतरिक निषेचन के मध्य अंतर बताना, ठीक है, यानी जो हमारा एक्सटर्नल और इंटरनल फर्टिलाइजेशन है उन दोनों के मध्य डिफरेंस, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हम देखते हैं बाह्य निषेचन और आंतरिक निषेचन के मध्य अंतर। तो देखिए एक साइड हमारा है बाह्य निषेचन, या इसको हम इंग्लिश के अंदर बोलते हैं एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, वहीं यदि हम आंतरिक निषेचन की बात करें तो इसको हम बोलते हैं इंटरनल फर्टिलाइजेशन। अब देखिए यदि हम बाह्य निषेचन की बात करें तो जैसा कि नाम से ही ये व्यक्त कर रहा है कि बाह्य निषेचन यानी निषेचन क्या होगा, इसमें बाह्य माध्यम में होगा या बाहरी माध्यम में होगा, ठीक है। तो देखिए पहला पॉइंट क्या है इसमें कि यह निषेचन मादा शरीर के बाहर संपन्न होता है, ठीक है। तो इस प्रकार का निषेचन जो है किसी भी प्रकार से मादा के शरीर के अंदर नहीं होता, यानी ये निषेचन हमेशा मादा के शरीर के बाहर होता है, ठीक है। अब यहाँ पे समझिए जो आंतरिक निषेचन है यह मादा शरीर के अंदर संपन्न होती है, ठीक है। तो जो आंतरिक या या इंटरनल फर्टिलाइजेशन है वो मादा के अंदर ही संपन्न होता है, ठीक है। अर्थात हम कह सकते हैं मादा की बेसिकली अंडवाहिनी या फैलोपियन ट्यूब में संपन्न होता है, ठीक है। इसके विपरीत देखिए जो हमारा अगला पॉइंट है इसमें क्या है कि नर एवं मादा जीव जो है वो बाहरी माध्यम में अत्यधिक संख्या में युग्मक मुक्त करते हैं, ठीक है, और निषेचन की क्रिया वहां पे संपन्न होती है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या है, इस क्रिया के लिए बेसिकली हम ये समझ सकते हैं कि यहाँ पे ज्यादा संख्या में युग्मक मुक्त करने की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है, क्योंकि क्योंकि बाहरी माध्यम जैसे मान लीजिए यदि जल में हमको युग्मक मुक्त करना है, ठीक है, कोई भी जीव यदि जल में युग्मक मुक्त करता है, अब मान लीजिए यदि वह एक हजार युग्मक मान लीजिए वह बाहर मुक्त किया, ठीक है, जल में, तो अब ऐसा तो है नहीं कि उस एक हजार के एक हजार पूरे यानी वन थाउजेंड जो भी हमारे गैमीट हैं वो जाकर के ओवम को यानी कि फीमेल गैमीट को ढूंढ लेंगे, ठीक है, उसमें से कुछ ही जो है फीमेल गैमीट के पास पहुंचेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से जब ज्यादा मात्रा में ये युग्मक मुक्त करें तब जाके यह प्रक्रिया जो है आसानी से संपन्न होती है, ठीक है। इसके विपरीत यदि जो आंतरिक निषेचन है उसकी यदि हम बात करें तो इसमें नर युग्मक एक मैथुन अंगों की सहायता से मादा के शरीर में पहुंचता है, ठीक है। यानी जो हमारा मेल गैमीट है इसको पहुंचने के लिए एक विशेष प्रकार की मैथुन अंग की आवश्यकता पड़ती है। यदि हम बात करें एज ए ह्यूमन, यदि हम मनुष्यों में बात करें तो मनुष्यों में पेनिस या शिश्न जो है एक तरह से क्या होता है, यह भी एक प्रकार का मैथुन अंग है जिसके माध्यम से जो मेल गैमीट है वो फीमेल गैमीट तक पहुंचता है, ठीक है, और वहां पे निषेचन की क्रिया क्या होती है, संपन्न होती है।
तो इस प्रकार से इसमें एक विशेष प्रकार के मैथुन अंग की सहायता की जरूरत होती है, जिसके कारण से या जिसकी सहायता से जो नर युग्मक है वो मादा युग्मक के पास पहुंचता है, ठीक है। इसके बाद देखिए जो हमारा तीसरा पॉइंट है, इसमें यहाँ पे एग्जाम्पल है कई सारे, ठीक है। जैसे यदि बाह्य निषेचन या, या एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन की बात करें तो यदि जितने भी मछलियां या फिशेस हैं उनमें तथा जो भी एम्फीबियंस या उभयचर हैं, इसके अलावा कुछ एल्गी या शैवाल जो होते हैं, इनमें बेसिकली इस प्रकार का निषेचन या बाह्य निषेचन देखने को मिलता है। वहीं यदि आंतरिक निषेचन की बात करें तो यहाँ पे भी कई सारे एग्जाम्पल देखिए, जितने भी सरीसृप होते हैं, सरीसृप के अंतर्गत देखिए चाहे आपका वो सांप हो, छिपकली हो, ठीक है, लिजार्ड हो या स्नेक हो आपका, इसके अलावा जो भी बर्ड्स हैं, इसके अलावा तथा जो मैमल्स हैं तथा जो भी हायर वर्टिब्रेट प्राणी होते हैं, ठीक है, या हायर श्रेणी के जो भी प्लांट होते हैं, उनमें इस प्रकार का आंतरिक निषेचन या इंटरनल फर्टिलाइजेशन देखने को मिलता है। पांचवा क्वेश्चन है दोस्तों आज का हमारा, युग्मक जनन और भ्रूणोद्भव के मध्य अंतर लिखना, ठीक है, यानी जो हमारा गैमेटोजेनेसिस होता है और जो हमारा एम्ब्रियोजेनेसिस, इन दोनों के मध्य डिफरेंस बताना है। तो आइए देखते हैं गैमेटोजेनेसिस और भ्रूणोद्भव के बीच क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों एक साइड हमारा युग्मक जनन या इसको हम गैमेटोजेनेसिस बोलते हैं, ठीक है, और एक साइड हमारा है भ्रूणोद्भव, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे पहला डिफरेंस क्या है कि यह युग्मक मातृ कोशिका से युग्मक बनने की प्रक्रिया है, ठीक है, यानी मातृ कोशिकाओं से जो, जो युग्मक बनने की क्रिया है उसी को हम युग्मक जनन कहते हैं, ठीक है। अब समझिए यहाँ पर, जैसे मान लीजिए मैं ह्यूमन की बात करूं, ठीक है, यदि हम मनुष्य में बात करें तो देखिए जैसे यदि नर एवं मादा, ठीक है, दोनों में हम अलग अलग बात करते हैं। तो यदि हम मेल की बात करते हैं, ठीक है, यानी नर की यदि हम बात करें तो इसमें टेस्टीज या वृषण मौजूद होता है, ठीक है। अब वृषण के अंदर स्पर्म का निर्माण होता है, ठीक है, और स्पर्म क्या होते हैं, गैमीट होते हैं। तो इस प्रकार से ये क्या है, युग्मक जनन है, अर्थात युग्मकों के जो बनने की क्रिया होती है उसी को हम युग्मक जनन कहते हैं, ठीक है। तो नर की यदि हम बात करें तो जैसे नर में टेस्टीज होते हैं, ठीक है, तो टेस्टीज में क्या होते हैं, स्पर्म बनते हैं, और स्पर्म क्या होते हैं, स्पर्म ही तो होते हैं, ठीक है, गैमीट होते हैं या युग्मक होते हैं। उसी प्रकार यदि हम फीमेल की बात करें तो फीमेल के अंडाशय या ओवरी होती है, ठीक है, जिसमें कि ओवम का निर्माण होता है, और ओवम क्या होता है, ये भी एक प्रकार का गैमीट या युग्मक होता है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं जो गैमीटों के बनने की क्रिया है वो गैमीटोजेनेसिस या युग्मक जनन कहलाती है, ठीक है, अर्थात युग्मकों के बनने की क्रिया जो है वो युग्मक जनन कहलाती है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो भ्रूणोद्भव है यह युग्मनज से भ्रूण बनने की प्रक्रिया, ठीक है। देखिए यहाँ पे अब युग्मनज तो बन गए, यानी जब आपस में गैमीट मिलते हैं तो गैमीट के मिलने के बाद क्या बन, क्या बनता है, जाइगोट बनता है। यानी जब आपस में युग्मक मिलते हैं तो युग्मक के मिलने के बाद युग्मनज बनते हैं, और युग्मनज से यहाँ पे भ्रूण बनने की जो क्रिया है, यानी युग्मनज से जो एम्ब्रियो बनने की क्रिया है, तो उसको हम एम्ब्रियोजेनेसिस या हिंदी के अंदर भ्रूणोद्भव कहते हैं, ठीक है। तो भ्रूण, तो यहाँ पे युग्मनज से या जाइगोट से भ्रूण बनने की क्रिया जो है भ्रूणोद्भव कहलाती है। अगला पॉइंट है दोस्तों यहाँ पे कि यह निषेचन से पूर्व की घटना है, ठीक है। यानी देखिए यहाँ पे जब तक युग्मक नहीं बनते किसी भी प्रकार का, तब तक निषेचन या फर्टिलाइजेशन किसी भी प्रकार का नहीं होता है। तो इस प्रकार से जब तक युग्मक नहीं बनेंगे तो निषेचन नहीं होगा। तो इस प्रकार से जो युग्मक जनन है यह निषेचन से पहले की एक घटना, यानी पहले युग्मक का निर्माण होता है, उसके बाद युग्मकों के निर्माण हो जाने के बाद क्या होता है, निषेचन होता है। देखिए इसके बाद जो भ्रूणोद्भव होता है यह निषेचन के बाद की घटना है, ठीक है। अब देखिए जब युग्मक आपस में मिलकर के जाइगोट बना लेते हैं, फिर यहाँ पे जाइगोट से क्या बनता है, फिर यहाँ पे जाइगोट से क्या बनता है, भ्रूण बनता है। तो इस प्रकार से निषेचन के बाद तो क्या बन गया, युग्मनज बन गए या जाइगोट बन गए, और जाइगोट के बाद बनने वाली संरचना क्या होती है, भ्रूण भ्रूणोद्भव होती है या एम्ब्रियोजेनेसिस होती है। तो इस प्रकार यह क्रिया क्या होती है, निषेचन के बाद होती है। तो यह क्रिया जो है निषेचन के बाद की घटना है। इसके बाद देखिए यह प्रक्रिया जननांगों के अंदर संपन्न होती है, ठीक है। जो युग्मक जनन या गैमेटोजेनेसिस की प्रक्रिया है, यह प्रक्रिया हमेशा जननांगों के अंदर संपन्न होती है, ठीक है। जैसा कि एज ए ह्यूमन हमने आपको एग्जाम्पल भी बताया कि जो भी टेस्टीज या कि जो भी ओवम का या कि ओवरी के अंदर जो भी ओवम या कि टेस्टीज के अंदर जो भी स्पर्म का निर्माण होता है वो किसके अंदर होता है, वो भी जनन अंगों के अंदर होता है, ठीक है। अब देखिए इसके बाद इसके विपरीत जो हमारा भ्रूणोद्भव है, यह प्रक्रिया मादा शरीर के अंदर या बाहर संपन्न होती है, यानी यह क्रिया जो है बेसिकली मादा शरीर के अंदर भी संपन्न हो सकती है और बाहर भी कुछ माध्यमों में संपन्न हो सकती है। यदि बाह्य फर्टिलाइजेशन होता है या, या एक्सटर्नल और एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है या बाह्य निषेचन होता है तो उसमें कई सारी जगह ये बाहरी भी बाहरी माध्यम में भी संपन्न होते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से यह जो भ्रूणोद्भव की प्रक्रिया है यह जो है बाहरी माध्यम में और आंतरिक माध्यम में भी संपन्न होती है, ठीक है। इसके बाद देखिए अगला पॉइंट क्या है दोस्तों, इस प्रक्रिया की परिणति निषेचन के रूप में होती है, ठीक है। यानी हम कह सकते हैं कि इस प्रक्रिया के बाद जो है वो निषेचन के रूप में होती है, ठीक है। यानी इस प्रक्रिया के बनने के बाद निषेचन होता है, यानी युग्मक जब बन जाएंगे उसके बाद कौन सी प्रक्रिया होती है, निषेचन की प्रक्रिया होती है। और यदि हम भ्रूणोद्भव की बात करें तो इस प्रक्रिया की परिणति जो है वो जीवोत्पत्ति के रूप में होती है, यानी यहाँ पे भ्रूण बनने के बाद क्या होता है, भ्रूण बनने के बाद फिर उससे क्या बनता है, बच्चों का निर्माण होता है, यानी चाइल्ड का फॉर्मेशन होता है। तो इस प्रकार से इसकी परिणति जो है वो जीवोत्पत्ति के रूप में होती है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों यदि वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक और कमेंट कीजिए, साथ ही साथ अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिए। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।